अस्सलाम वालेकुम, welcome to taste on demand. आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान सी रेसिपी anda pakoda. बहुत ही कम चीज़ों के साथ कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है। इफ्तार के लिए तो ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा। टी टाइम स्नैक के तौर पर भी आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं anda pakoda की सिंपल सी रेसिपी। हमने लिया है एक cup pakoda premix. Pakoda premix की वीडियो भी हमने शेयर की है, आप उससे देख सकते हैं। या फिर आप इसमें एक कप बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें पाउडर मसाले ऐड कर। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, हरा धनिया डालेंगे थोड़ा सा। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक बैटर तैयार कर लेंगे। अगर आप रमज़ान में पकोड़ा प्रीमिक्स बनाकर रख लेते हैं तो इस तरह के पकोड़े बनाने के लिए आपको बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी और बहुत जल्द ये बनकर तैयार हो जाएंगे। ये बैटर हमारा बनकर तैयार है। इस तरह की कंसिस्टेंसी होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। इतना बैटर आपको छः अंडों के लिए सफिशिएंट होगा। हमने थ्री फोर्थ कप पानी लिया था, उसमें से दो टेबलस्पून बच गए। हमने लिए हैं चार अंडे, जिसे अच्छे से बॉईल कर लिया है और इसका छिलका निकाल लिया है। अब हम अंडों को इस तरह से हाफ हाफ कट कर लेंगे और चार अंडों के हम आठ पीसेस कर लेंगे। anda pakoda चटपटा बने इसलिए हम इस पर थोड़ी से मसाले ऐड करेंगे। काली मिर्च का पाउडर डालेंगे हम थोड़ा सा। अब इस पर स्प्रिंकल करेंगे नमक, चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च भी ऐड कर लेंगे। अब हमारा बैटर भी तैयार है और मसाले वाले अंडे भी तैयार है। एक अंडा लेकर हम इसमें इस तरह से डिप करेंगे और बैटर उसके ऊपर डालेंगे और फोर्क की मदद से इस तरह से निकाल कर इसे ऑयल में ऐड कर लेंगे। ऑयल हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए और बाकी तमाम हम हाथों की मदद से डाल देंगे। हाथों की मदद से डालना ये आसान होगा। थोड़ी देर हम इसे टच नहीं करेंगे और नीचे का अच्छे से फ्राई हो जाए फिर उसे पलट लेंगे और इसे पलट पलट कर हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो गया है, अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह दूसरा बैच भी हम फ्राई कर लेंगे। झटपट तैयार होने वाली इस आसान सी रेसिपी को आप इस इफ्तार ज़रूर ट्राई करें, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। जितना बनाने में ये आसान है उतना ही टेस्टी बनकर ये तैयार होता है।
I hope आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।
छुरी।